हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब। आज मैं आपके साथ सबों की पसंदीदा रेसिपी लेके आई हूँ, जो बच्चे बड़े सभी को काफ़ी ज़्यादा पसंद आती है। तो मैंने सोचा क्यों ना फेस्टिवल सीज़न चल रहा है, इसकी रेसिपी आपके साथ शेयर करूँ। तो आज हम बना रहे हैं ऑरेंज वाले गाजर से गाजर का शीरा, और यह काफ़ी ज़्यादा यमी बनती है। तो आप भी इसे एक बार बनाकर ज़रूर ट्राई करना। रेसिपी स्टार्ट करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को प्रेस कर दो। तो चलिए फिर इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए सबसे पहले हम गाजर को अच्छी तरीके से पानी से वॉश कर लेंगे और फिर यूज करेंगे। तो यहाँ मैंने एक केजी गाजर का यूज किया है। और अब हम गाजर को सबसे पहले ऊपर और नीचे से कट कर लेंगे और फिर गाजर को पीलर की मदद से अच्छे से छील लेंगे। और अब हम इसे कद्दूकस की मदद से अच्छे से घस लेंगे। आप इसे कोशिश करिएगा कि लंबा लंबा घसने की। तो सारे गाजर को मैंने इसी तरीके से घस कर रेडी कर लिया है। और एक इम्पोर्टेंट बात, गाजर आप एकदम फ्रेश और थोड़ी थिक वाली यूज करिएगा। गाजर तो हमने अब घस लिया, अब चलिए गाजर का हलवा बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए एक कढ़ाई को गर्म कर लीजिएगा और इसमें अब हम तीन चम्मच जितना घी डाल देंगे। और घी में सबसे पहले हम ड्राई फ्रूट्स को अच्छे से फ्राई कर लेंगे। यहाँ मैंने ड्राई फ्रूट्स में चार कटी हुई बादाम लिया है, चार से पाँच कटी हुई काजू लिया है और थोड़ा सा किशमिश को चॉप्ड करके लिया है। आप अपने पसंद का कोई भी ड्राई फ्रूट्स इसमें डाल सकते हो। सबसे पहले हम काजू और बादाम को एक मिनट अच्छे से रोस्ट कर लेंगे और फिर ही हम इसमें किशमिश डालेंगे। अगर आप सभी चीज़ों को साथ में डाल दोगे तो किशमिश हमारी जल जाएगी और ड्राई फ्रूट्स भी अच्छे से रोस्ट नहीं होगा। तो आप पहले काजू और बादाम को थोड़ा सा रोस्ट कर लें, फिर ही किशमिश डालें। और जैसे ही हम इसमें किशमिश डालेंगे, एक बार इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसे निकाल लेंगे। तो सारे ड्राई फ्रूट्स को मैंने एक बाउल में निकाल लिया है। अब हम इसी घी में ग्रेट किया हुआ गाजर ऐड कर देंगे। आपको इसमें कोई भी एक्स्ट्रा घी डालने की ज़रूरत नहीं है। ड्राई फ्रूट्स को फ्राई करने के बाद जो घी बचता है उसी में हम गाजर को अच्छे से भूज लेंगे। गाजर को हमें चार से पाँच मिनट के लिए अच्छे से भूजना है, तभी हलवा में अच्छा टेस्ट आएगा। गाजर को जब आप घी के साथ अच्छी तरीके से भूजोगे तभी वो जो फ्लेवर होता है हलवे का वो निखर कर आएगा। इससे गाजर अच्छे से गल भी जाएगा और इसे बनाने में हमें कम टाइम लगेगा।
तो इसे आपको मीडियम टू हाई फ्लेम पर चार से पाँच मिनट लगातार चलाते हुए भुनना है। चार से पाँच मिनट हो चुका है और गाजर भी थोड़ा सा सिकुड़ना स्टार्ट हो चुका है। तो अब हम इसमें दूध ऐड कर देंगे। यहाँ मैंने आधी लीटर दूध का यूज किया है, क्योंकि हम इसमें मावा भी ऐड करेंगे तो इतना दूध काफ़ी है। और यहाँ मैंने गाय के दूध का यूज किया है जो कि काफ़ी ठीक थी। अगर आपकी दूध पतली है तो आप इसमें थोड़ा सा दूध का क्वांटिटी बढ़ा सकते हो। और इसे अब हमें लगातार चलाते हुए पकाना है। इसे पकने में कम से कम 20 से 25 मिनट का टाइम लग जाता है। आप बीच-बीच में इसे चलाते हुए पकाते रहें। अभी हमने इसमें दूध डाला है तो आप इसे बीच-बीच में छोड़ भी सकते हो, लेकिन जैसे ही दूध ठीक होना स्टार्ट हो जाए तो आप इसे रेगुलर चलाते हुए पकाएं। इसे चलाते हुए अभी मुझे 20 मिनट हो चुका है। अभी भी इसमें काफ़ी मात्रा में दूध है तो अभी इसे हम और चलाएंगे। तो पूरे 30 मिनट हो चुके हैं और गाजर में से दूध भी गायब हो चुका है और हलवे में काफ़ी अच्छा बाइंडिंग आना स्टार्ट हो चुका है। तो अब हम इस स्टेज पर इसमें खोया ऐड कर देंगे। यहाँ मैंने इसमें आधी कटोरी खोया डाला है जो कि 100 ग्राम जितनी थी। और खोया डालने के बाद हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और पाँच मिनट और पकाएंगे। आप चाहें तो इसमें खोया की जगह मिल्क पाउडर भी ऐड कर सकते हो।
मिल्क पाउडर डालने से भी हलवा में काफ़ी अच्छा फ्लेवर आता है। और अगर आपके पास मिल्क पाउडर भी अवेलेबल नहीं है तो आप इसे ऐसे भी बना सकते हो। उस स्टेज में आप थोड़ा सा दूध की क्वांटिटी ज़्यादा डालकर इसे पका लेना। तो खोया गाजर के साथ अच्छे से मिक्स हो चुकी है। अब हम इसमें चीनी ऐड कर देंगे। यहाँ मैंने एक कटोरी चीनी का यूज किया है जो लगभग डेढ़ सौ से 200 ग्राम जितनी थी। चीनी की क्वांटिटी आप अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हो। चीनी डालने के बाद हम इसे दो से तीन मिनट के लिए और अच्छे से पकाएंगे। तीन से चार मिनट के बाद हलवा फिर से ठीक होना स्टार्ट हो जाएगी। तो इसमें हम रोस्ट किया हुआ ड्राई फ्रूट्स ऐड कर देंगे, जिसे हमने स्टार्टिंग में घी में रोस्ट किया था। साथ में हम इसमें फ्लेवर के लिए हाफ टेबल स्पून जितना इलायची पाउडर भी डाल देंगे। गाजर के हलवे में इलायची का फ्लेवर काफ़ी अच्छा लगता है। अगर आपको पसंद नहीं है तो आप स्किप कर देना। ड्राई फ्रूट्स इलायची पाउडर डालने के बाद हम इसे तीन से चार मिनट के लिए और पका लेंगे।
इसे आपको ज़्यादा देर तक नहीं पकाना है, मात्र चार से पाँच मिनट के लिए आप इसे पका लें।
अक्सर हम सभी रेड वाले गाजर से तो हलवा बनाते ही हैं, एक बार आप ऑरेंज वाले गाजर का भी हलवा बनाकर ज़रूर ट्राई करना, काफ़ी ज़्यादा यमी बनती है। और ऑरेंज वाले गाजर में कोई आर्टिफिशियल कलर भी मिला हुआ नहीं होता है। साथ में ऑरेंज वाला गाजर काफ़ी ज़्यादा मीठा भी होता है। आप इसे दोनों में से कोई से भी गाजर से वैसे बना सकते हो। दोनों गाजर का हलवा काफ़ी ज़्यादा यमी लगता है। चार से पाँच मिनट हो चुका है तो अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और इसे अब हम निकाल कर एक बाउल में सर्व कर लेते हैं। कमेंट में ज़रूर बताना कि gajar ka halwa किस किस को पसंद है और आपने इसे लास्ट टाइम कब बनाकर खाया था। आप इस हलवे को गरम-गरम भी खा सकते हो और ठंडा करके भी खा सकते हो, दोनों तरीके से काफ़ी यमी लगती है। इस गाजर के हलवे को आप चाहें तो फ्रिज में स्टोर करके भी रख सकते हो। तो हलवे को यहाँ मैंने बाउल में निकाल लिया है। अब हम इसके ऊपर थोड़ा सा मावा ग्रेट कर देंगे। साथ में हम इसे गार्निश करेंगे थोड़े से ड्राई फ्रूट्स के साथ। तो रेडी है हमारा gajar ka halwa. आपको मेरी यह हलवा की रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को एक लाइक कर देना और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर्स में शेयर करना ताकि वो भी इस फेस्टिवल सीजन gajar ka halwa बनाकर ट्राई कर सकें। चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को जल्दी से प्रेस कर लेना।
चलिए सेकेंड रेसिपी की ओर चलते हैं।
आज मैं आपके साथ मुंह में घुल जाने वाली सॉफ्ट आलू की हलवा की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। अगर आप मेरे तरीके से एक बार बनाकर ट्राई करोगे तो आप gajar ka halwa भी खाना भूल जाओगे। तो चलो फिर इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए सबसे पहले हम आलू को अच्छे से मैश कर लेंगे। यहाँ मैंने आठ मीडियम साइज के आलू का यूज किया है और इसे बनाने के लिए आपको इस बात का ध्यान रखना है कि आलू एकदम अच्छी तरीके से उबला हुआ हो।
अगर आलू कच्ची रहेगी तो वो कढ़ाई में चिपकेगी और आपको सीरा बनाने में दिक्कत होगा, इसीलिए आलू को आप एकदम अच्छी तरीके से उबाल कर ही यूज करना।
आलू को मैंने एकदम अच्छी तरीके से मैश करके रेडी कर लिया है। अब हम एक पैन लेंगे और इसमें हम एक कप दूध ऐड करेंगे और साथ में हम इसमें थोड़ा सा केसर ऐड कर देंगे। और दूध जब अच्छी तरीके से उबल जाए तो गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसे साइड रख लेंगे। अब हम एक कढ़ाई लेंगे और इसमें हम दो बड़े चम्मच घी ऐड कर देंगे और घी को अच्छे से मेल्ट होने के लिए छोड़ देंगे। जब घी अच्छे से मेल्ट हो जाए तो हम इसमें मैश किया हुआ आलू ऐड कर देंगे। आपको इसे बनाते समय इस बात का ध्यान रखना है कि आपको इसे बनाने के लिए एल्युमिनियम का कढ़ाई यूज नहीं करना है, आप इसे नॉन स्टिक कढ़ाई या पैन में ही बनाना,
इससे आपको हलवा बनाने में इजी होगा। और अब हम इसे मीडियम फ्लेम पर भूजेंगे और इसे भूजने में आपको 10 से 15 मिनट का टाइम लग जाएगा। धीरे धीरे आप देखोगे कि आलू सारा घी एब्जॉर्ब कर लिया है और धीरे धीरे आप देखोगे कि आलू का कलर भी चेंज हो रहा है। आपको इसे भूजते टाइम थोड़ा पेशेंस रखना होता है, बट इसका रिजल्ट काफ़ी अच्छा आता है। अगर आप इस तरीके से आलू का सीरा बनाते हो तो मेरी गारंटी है कि आपको और आपके पूरे फैमिली को यह हलवा काफ़ी ज़्यादा पसंद आएगा और सभी आपके हलवे के दीवाने हो जाएंगे और आपसे इस हलवा की रेसिपी पूछेंगे। तो इसे चलाते चलाते मुझे 10 मिनट हो चुका है और आलू का कलर भी हल्का चेंज हो चुका है। अभी हम इसे 2 मिनट के लिए और पकाएंगे। आप इस तरीक़ा से भी चेक कर सकते हो कि हलवा पका है कि नहीं। इसके लिए आप देखोगे कि हलवा पहले से काफ़ी ज़्यादा हल्का हो चुका है। अगर आप इसे स्टार्टिंग से कंपैरिजन करोगे तो यह आपको काफ़ी ज़्यादा हल्का लगेगा और आलू का हलवा भी सिकुड़ना स्टार्ट हो चुका है। तो अब हम इसमें एक कटोरी चीनी ऐड कर देंगे। इसे मैंने 10 से 15 मिनट तक अच्छे से सेकने के बाद इसमें चीनी ऐड किया है। और अगर आपकी आलू थोड़ी कम मीठी है तो इसमें आप चीनी थोड़ा और डाल सकते हो। चीनी डालने के बाद हम इसे अच्छी तरीके से मिक्स करते हुए लगातार चलाएंगे। इस स्टेज पर आप गैस के फ्लेम को हाई कर सकते हो और 2 मिनट में ही आप देखोगे कि चीनी अच्छी तरीके से मेल्ट होनी स्टार्ट हो चुकी है। तो इसी स्टेज पर हम केसर वाला दूध डाल देंगे जो हमने बनाकर रेडी किया था। केसर डालने से इस हलवे का फ्लेवर काफ़ी ज़्यादा अच्छा आता है और इसका जो कलर है वो भी हल्का सा येलो टोन में आता है। आप इस स्टेज पर चाहें तो इसमें 1 से 2 टेबल स्पून मलाई भी ऐड कर सकते हो। और इसे अब हम लगातार हाई फ्लेम पर चलाएंगे। अभी हमने इसमें दूध डाला है तो यह अभी काफ़ी ज़्यादा पतला हो चुका है। जब तक यह ठीक होना स्टार्ट ना हो जाए तब तक आप इसे चलाते रहें। तो अभी आप इसमें देख सकते हो कि थिकनेस काफ़ी अच्छा आ चुका है। तो अब हम इसके लिए इलायची कूट कर रेडी कर लेते हैं। यहाँ मैंने 2 इलायची का यूज किया है और अब हम इलायची को अच्छी तरीके से कूट कर इसमें डाल देंगे। आप इसकी जगह इसमें हाफ टेबल स्पून इलायची पाउडर का भी यूज कर सकते हो। और अब हम गैस के फ्लेम को लो कर देंगे और इसे 2 मिनट के लिए अच्छी तरीके से स्टर कर लेंगे जब तक कि हलवा थोड़ा सा घी छोड़ना स्टार्ट ना कर दे। इस हलवा में आपको ड्राई फ्रूट्स को भी अलग से घी में फ्राई करके डालने की ज़रूरत नहीं है। बिना ड्राई फ्रूट्स के भी यह हलवा काफ़ी ज़्यादा यम्मी बनती है। तो इसे 2 मिनट लगातार स्टर करने के बाद हम गैस के फ्लेम को ऑफ कर देंगे
और अब इसे हम कटोरी में निकाल के सर्व कर लेते हैं। जैसा कि आप देख के भी समझ सकते हो कि हलवा कितना ज़्यादा सॉफ्ट और यमी बना है। खाकर तो आपको इसे मज़ा आ जाएगा। बीच बीच में केसर का फ्लेवर और घी में रोस्ट किया हुआ आलू काफ़ी ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो आप इसे बनाकर ज़रूर से ट्राई करना। इसे हम थोड़े से ड्राई फ्रूट्स से गार्निश कर देंगे। ड्राई फ्रूट्स में मैंने यहाँ बादाम और पिस्ता को चॉप्ड करके लिया है। आप अपने पसंद के कोई भी ड्राई फ्रूट्स से इसे गार्निश कर सकते हो। अगर आपको मेरी यह आलू की हलवा की रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना। तो चलिए अब हमारी थर्ड हलवे की रेसिपी की ओर चलते हैं। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ बेसन के हलवा की रेसिपी शेयर कर रही हूँ, जिसे खाने के बाद सभी आपके फ़ैन हो जाएंगे। और gajar ka halwa, aloo ka halwa, सूजी का हलवा को भूलकर बेसन के हलवा को ही बनाने का डिमांड करेंगे। तो चलिए इस टेस्टी बेसन के हलवा को बनाते हैं। अगर आप कुछ टिप्स और ट्रिक्स को ध्यान में रखते हो तो आपका हलवा एकदम परफेक्ट बनता है। तो आज इस वीडियो में मैं आपके साथ उस टिप्स और ट्रिक्स को भी शेयर करूंगी जिससे आपका हलवा एकदम परफेक्ट बने। तो चलिए फिर इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। इसे बनाने के लिए हम एक कढ़ाई लेंगे और कढ़ाई में हम एक तिहाई कटोरी घी ऐड करेंगे। थोड़ा सा घी का यूज हम बाद में करेंगे, तो मैंने यहाँ थोड़ा सा घी को बचा कर रख लिया है। अब हम घी में एक कटोरी बेसन ऐड कर देंगे और अब हम बेसन को अच्छी तरीके से भूनेंगे। आप एक बार में सारा घी का यूज ना करें, अदरवाइज हलवा जो है एकदम सॉफ्ट और फ्लफी नहीं बनेगा। अगर आपको एकदम मुंह में घुल जाने वाली हलवा चाहिए तो थोड़ा सा घी को बचाकर आप बाद में यूज करें। और बेसन को आपको लो टू मीडियम फ्लेम पर भूनना है। अगर आप इसे तेज़ फ्लेम पर भूजोगे तो बेसन का कच्चापन दूर नहीं होगा और हलवा खाने में मज़ा नहीं आएगा। बेसन जब तक भूज रहा है तब तक हम बाकी का काम कर लेते हैं। तो हम तब तक केसर वाला दूध बनाकर रेडी कर लेते हैं। इससे केसर में काफ़ी अच्छा कलर भी आ जाएगा और तब तक हमारा बेसन भी भूज जाएगा। तो इसके लिए सबसे पहले हम थोड़े से दूध में केसर को ऐड कर देंगे और जब दूध अच्छी तरीके से उबल जाए तो गैस के फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसे साइड कर लेंगे। तो बेसन को भूनते हुए सात से आठ मिनट हो चुके हैं और अभी आपको लग रहा होगा कि बेसन काफ़ी ज़्यादा ड्राई है, बट जैसे जैसे बेसन अच्छी तरीके से भूजेगा वो घी खुद ब खुद छोड़ेगा, तो अभी आप टेंशन ना लें। अब हम इसमें थोड़ा सा चॉप्ड किया हुआ बादाम ऐड कर देंगे। आप अपने पसंद का ड्राई फ्रूट्स ऐड कर सकते हो। साथ में हमने जो थोड़ा सा घी बचा कर रखा था वो भी इसमें ऐड कर देंगे और अब हम इसे भूजेंगे। अभी बेसन में से काफ़ी अच्छा खुशबू आना स्टार्ट हो चुका है, बट अभी हमें इसे पाँच से छः मिनट और भूनना है।
अभी हमने जो इसमें ड्राई फ्रूट्स को चॉप्ड करके डाल दिया है, इससे ड्राई फ्रूट्स में भी काफ़ी अच्छा कलर आ जाता है और ड्राई फ्रूट्स भी अच्छी तरीके से भूज जाता है। तो आप पाँच मिनट पहले इसमें ड्राई फ्रूट्स ऐड करें। तो ड्राई फ्रूट्स को भूनते हुए पाँच मिनट हो चुका है। तो अभी आप देख सकते हो कि बेसन में से घी सेपरेट होना स्टार्ट हो चुका है और बेसन अब ड्राई भी नहीं लग रहा है। तो इस स्टेज पर आप समझ सकते हो कि बेसन अच्छी तरीके से भूज चुकी है। इसे आपको लो टू मीडियम फ्लेम पर भूजने में 10 से 15 मिनट का टाइम लग जाता है। आप चाहें तो बीच-बीच में इसे एक बार हाई फ्लेम पर भी कर सकते हो और जब कढ़ाई काफ़ी ज़्यादा गर्म हो जाए तो इसे लो फ्लेम पर कर देना, इससे हीट एकदम मेंटेन रहेगा। और अगर आप इसे सिर्फ हाई फ्लेम पर भूजोगे तो बेसन का कच्चापन भी दूर नहीं होगा और बेसन घी भी अलग नहीं करेगा। तो इसको आपको टेम्परेचर को मेंटेन करके भूजना है। तो बेसन को भूजते भूजते इसका कलर भी काफ़ी अच्छा हो चुका है और इसमें से खुशबू भी काफ़ी अच्छी आ रही है। तो हमारा बेसन भूज कर रेडी है। अब हम इसमें केसर वाला दूध डाल देंगे। बेसन के साथ केसर का फ्लेवर काफ़ी अच्छा लगता है। इससे हमारे हलवा का कलर भी काफ़ी अच्छा आता है और इससे हमारे हलवा का फ्लेवर भी काफ़ी अच्छा हो जाता है। अगर आप इसमें केसर वाला दूध नहीं डालना चाहते हो तो आप इसमें थोड़ा सा दूध ज़रूर डालना, इससे हलवा एकदम दानेदार और अच्छी बनती है। और अब हम इसमें एक कटोरी चीनी ऐड कर देंगे। चीनी ऐड करने के साथ साथ हम इसमें उसी कटोरी से दो कटोरी पानी ऐड कर देंगे। आप जिस कटोरी से चीनी ऐड करो आपको उसी कटोरी से पानी भी ऐड करना है। और अब हम चीनी और पानी को अच्छी तरीके से बेसन के साथ घुलने तक पकाएंगे। आपको इस हलवा के लिए कोई अलग से चाशनी बनाने की ज़रूरत नहीं है, ऐसे भी काफ़ी ज़्यादा टेस्टी हलवा बनता है। और अब हम इसमें ऊपर से हल्का सा घी डाल देंगे, इससे एकदम शाइनी फ्लेवर आएगा हलवा में। और अब हम हलवा को दो मिनट के लिए और अच्छी तरीके से पका लेते हैं। फ्लेवर के लिए इसमें हम हल्का सा इलायची पाउडर ऐड कर देंगे और इसे अच्छी तरीके से मिक्स करते हुए दो मिनट पकाएंगे। दो मिनट बाद आप देखेंगे कि हलवा एकदम ठीक हो चुका है। तो इस स्टेज पर आप गैस के फ्लेम को ऑफ कर दें। अगर आप इस हलवा को अच्छी तरीके से भूज कर बनाओगे और साथ में चीनी और पानी का मेजरमेंट एकदम सही दोगे तो आपकी हलवा एकदम परफेक्ट बनेगी। तो मुंह में घुल जाने वाली बेसन की टेस्टी हलवा बनकर रेडी है। अब हम इसे प्लेट में निकाल कर सर्व कर लेते हैं। आप इस हलवा को किसी भी फेस्टिवल में बनाकर खा सकते हो या आपको कभी भी जब मीठा खाने का मन हो तो आप इस हलवा को बनाकर ज़रूर ट्राई करना, काफ़ी ज़्यादा पसंद आएगी आपको यह हलवा। एकदम सॉफ्ट मुंह में घुल जाने वाली बेसन की हलवा बनकर रेडी होती है।
तो इसे हम एक प्लेट में निकाल कर सर्व कर लेते हैं। साथ में हम इसे थोड़े से चॉप्ड बादाम के साथ गार्निश करेंगे। आपको मेरी यह बेसन की हलवा की रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना, और आप इसे बनाकर कब ट्राई कर रहे हो।
तो चलिए हमारी लास्ट और आखिरी हलवे की रेसिपी की ओर चलते हैं।
आज मैं आपके साथ लौकी के हलवा की रेसिपी शेयर कर रही हूँ और यह काफ़ी ज़्यादा टेस्टी बनती है। अगर आप इसे मेरे तरीके से बनाओगे तो आप gajar ka halwa खाना भी भूल जाओगे। और इसे हम घर के सामान से ही बनाएंगे, काफ़ी इजी तरीके से बन जाती है। तो चलो फिर इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए एक पैन या कढ़ाई ले लेंगे और इसमें हम एक टेबल स्पून घी डालेंगे। यहाँ हम ज़्यादा घी का यूज नहीं करेंगे, एक टेबल स्पून घी काफ़ी है। और इसमें अब हम ग्रेट किया हुआ
लौकी डाल देंगे।
आपको एक बात ध्यान देना है कि आपको लौकी का बीज को इसमें से निकाल कर यूज करना है।
जब आप लौकी को घस रहे हो तो उसके बीज के पार्ट को आपको अलग करके तब यूज करना है, तभी हलवा एकदम परफेक्ट बनेगा। और लौकी को हमें पाँच मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर रोस्ट करना है। इससे हमारे हलवा में काफ़ी अच्छा फ्लेवर आएगा। अगर आप इसे अच्छे तरीके से रोस्ट करके यूज करते हो तो दूध फटने की शिकायत जो कभी-कभी आती है वो भी नहीं होगी और ये हलवा का टेस्ट काफ़ी अच्छा आएगा। अगर लौकी का कच्चापन आप दूर नहीं करोगे तो हलवा उतनी टेस्टी नहीं बनती है। इसीलिए आप इसे पहले अच्छे से भूज लें, उसके बाद ही इसमें दूध ऐड करें। तो लौकी को भूनते हुए पाँच मिनट हो चुके हैं। तो अब हम इसमें एक गिलास दूध ऐड कर देंगे और अब हम दूध को अच्छी तरीके से बॉईल होने देंगे। जब दूध में अच्छे से बॉईल आ जाए तो हम इसे लगातार चलाते हुए पकाएंगे और दूध को थोड़ा गाढ़ा होने देंगे। अगर आपको लौकी पसंद नहीं है फिर भी आपको यह हलवा काफ़ी ज़्यादा पसंद आएगी। अगर आपको मेरी बात पर विश्वास ना हो तो आप इसे खुद बनाकर ट्राई कर सकते हो। इसमें आपको लौकी का बिल्कुल भी टेस्ट नहीं आएगा। इसे खाने के बाद कोई नहीं बता सकता कि इसे आपने लौकी से बनाया है। काफ़ी ज़्यादा टेस्टी हलवा बनकर रेडी होती है। कोई विश्वास नहीं करेगा कि आपने इसे बिना मावा के एक चम्मच घी से बनाया है। तो मेरे कहने पर आप इसे एक बार बनाकर ज़रूर ट्राई करना और फिर मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको यह रेसिपी कैसी लगी। दूध को ठीक होने में पाँच मिनट का टाइम लगेगा। इसे मैंने मीडियम टू हाई फ्लेम पर कुक किया है। अगर आप इसे लो फ्लेम पर कुक करते हो तो इसमें आपको थोड़ा टाइम लग सकता है। तो दूध हल्की ठीक हो चुकी है। तो अब हम इसमें चॉप्ड किया हुआ ड्राई फ्रूट्स ऐड कर देंगे। ड्राई फ्रूट्स आप अपने अकॉर्डिंग कोई भी ऐड कर सकते हो। मैंने इसमें काजू, बादाम, पिस्ता और किशमिश डाला है। आप चाहें तो इसमें अखरोट, चिरौंजी या अपनी पसंद की सीड्स भी डाल सकते हो।
या जो ड्राई फ्रूट्स आपको पसंद नहीं है उसे आप स्किप भी कर सकते हो। ड्राई फ्रूट्स डालने के बाद हम इसे हाई फ्लेम पर दो मिनट के लिए और चलाते हुए कुक कर लेंगे। तो दूध अब काफ़ी थिक हो चुकी है तो इस स्टेज पर अब हम इसमें आधी कटोरी चीनी ऐड कर देंगे। आप चीनी अपने अकॉर्डिंग थोड़ा कम या ज़्यादा भी रख सकते हो। चीनी डालने के बाद हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और इसे अब हम लगातार चलाते हुए पका लेंगे। धीरे धीरे आप देखोगे कि चीनी मेल्ट हो रही है तो इसे अब हम दो मिनट के लिए और पका लेंगे। जब तक कि मिक्सचर एकदम ठीक ना हो जाए, तब तक हमें इसे पकाना है। कढ़ाई के साइड्स में जो दूध चिपक रहा है, उसे भी हम करची की मदद से अच्छी तरीके से चला लेंगे। तो धीरे धीरे आप देखोगे कि मिक्सचर फिर से अच्छी तरीके से ठीक होना स्टार्ट हो चुकी है। तो इस स्टेज पर अब हम इसमें चार से पाँच टेबल स्पून मिल्क पाउडर डाल देंगे। आप चाहें तो मिल्क पाउडर की जगह मलाई भी डाल सकते हो या फिर मिल्क पाउडर को स्किप भी कर सकते हो। क्योंकि हमने इसमें मावा नहीं डाला है तो इसमें मिल्क पाउडर डालने से काफ़ी अच्छा फ्लेवर और टेक्सचर आ जाता है और हमारा हलवा एकदम मावेदार टेस्टी लगता है। तो मैंने आपको मिल्क पाउडर की जगह दूसरा ऑप्शन भी दे दिया है। आप चाहो तो मिल्क पाउडर डालना, अदरवाइज़ इसे स्किप कर देना। बिना मिल्क पाउडर के भी हलवा एकदम टेस्टी बनेगी। क्योंकि हमने लौकी को एकदम अच्छी तरीके से भुना था, जिसके कारण लौकी का जो फ्लेवर है वो काफ़ी अच्छा आता है। तो मिल्क पाउडर डालने के बाद हमें इसे लगातार चलाते हुए पकाना है। इस स्टेज पर आपको flame low to medium flame पर रखना है। तो इसे चलाते हुए मुझे लगातार पाँच मिनट हो चुके हैं और हमारा हलवा भी ठीक हो चुका है। तो अब हम इसमें फ्लेवर के लिए एक टेबल स्पून इलायची पाउडर डाल देंगे और इलायची पाउडर को हम अच्छी तरीके से हलवे में मिक्स कर लेंगे। इलायची पाउडर डालने के बाद हम इसे दो मिनट और लो फ्लेम पर पका लेंगे ताकि हलवा एकदम ड्राई हो जाए। आप चाहें तो अभी गैस के फ्लेम को ऑफ़ कर सकते हो, बट अगर आप इसे ज़्यादा ड्राई कर लेते हो तो आप इसे ज़्यादा दिन तक स्टोर करके रख सकते हो। तो इसे लो फ्लेम पर दो मिनट और पका लेंगे और अब गैस के फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे। अब हमारी हलवा एकदम ड्राई हो चुकी है। तो अब इसे हम ठंडा होने देंगे और इसके बाद हम इसे प्लेट में निकाल कर सर्व कर लेंगे।
ठंडा होने के बाद आप देख सकते हो लौकी के हलवे का टेक्सचर एकदम मावेदार लग रही है ना। तो इसे सर्व करने से पहले हम थोड़ा सा ड्राई फ्रूट से इसे गार्निश कर देते हैं।
तो रेडी है हमारा टेस्टी lauki ka halwa बनकर। आप इसे कब बनाकर ट्राई कर रहे हो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना।
और कमेंट में ज़रूर बताना कि आपको सबसे ज़्यादा कौन सा हलवा की रेसिपी पसंद आई और आप कौन से हलवे को बनाकर ट्राई कर रहे हो।